नमस्कार मेरे भाइयों, आ, इस वीडियो के साथ तुम अपनी 20 days pledge की जर्नी शुरू कर रहे हो। एक छोटा सा अनाउंसमेंट करने आया हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना मत भूलना या फिर, आ, कमेंट सेक्शन चेक करना मत भूलना। You will get completely free of cost notes जो तुम्हारे लिए मैंने स्पेशली बनाए हैं इस 20 days pledge को ध्यान में रखते हुए और तुम्हारे टर्म 1 को ध्यान में रखते हुए। सेकेंड अनाउंसमेंट है, उसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट बॉक्स में अलॉन्ग विद द नोट्स तुम्हें एक लिंक मिलेगा जहां तुम एनरोल करा सकते हो कॉन्फिडेंस लेवल 100%। ये क्या है? ये एक वर्कशॉप है जो हर एग्जाम से पहले एक रात पहले मैं कंडक्ट कराऊंगा। 3 exams इसमें मैं कवर करूंगा, accountancy, economics and business studies. यानी इनके एग्जाम से जस्ट एक रात पहले मैं तुम्हारे साथ 3 घंटे बैठूंगा, एक पेपर solve कराऊंगा और तुम्हारा कॉन्फिडेंस बिल्डअप करूंगा। तो बात कुछ ऐसी है, आ, मैं 12th में ही था, बस मतलब आया ही आया था, तो सीनियर होने का जोश था, सोचा घर पे भी थोड़ा निकाल लेता हूँ। तो, आ, मैं ये मनी मनी चैप्टर पढ़ रहा था, तो अलग से जोश आया बिकॉज सबका डिस्कशन चालू हुआ, मुझे इतनी पॉकेट मनी मिलती है, मुझे इतनी पॉकेट मनी। हमारे, अ, क्लासरूम में एक दीदी जी थी जिनकी तो सेविंग 4000 थी, एंड बिलीव मी, अ, मैं और मेरे फ्रेंड सर्कल को 15 रुपए जुगाड़ने में भी नानी याद आ जाती थी कि कैंटीन में जाके समोसा खा लें। एंड वो लग्जरी हुआ करती थी कि कैंटीन में समोसा आया है, उसके ऊपर हरी चटनी, वो खाने को मिल जाए। मुंह में अभी भी पानी आ गया। तो मैंने घर जाके बस बोल दिया कि मैं नहीं जानता, मुझे आज से पॉकेट मनी चाहिए। मैं बस ये भूल गया कि अगले दिन सेकंड सैटरडे है और पीटीएम है। तो जो मैंने कल बोला था और जो फिर सेकंड सैटरडे को पीटीएम में हुआ, उसके बाद मुझे ही पता है कि मैं बस माँ बाप से इतनी दरखास्त की थी, मत दो पैसा, अगली बार भूत बना के मत मारना। शुरू करते हैं।
से कचरा निकाल, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, गाड़ी वाला आया घर से कचरा।
तो जैसा मैं बोल रहा था, अगर तुम्हें लड्डू टॉपिक कोई पढ़ना है जिससे तुम्हें फुल स्कोर करना है तो वो है मनी चैप्टर। इसमें से तुम्हारा एक भी mcq, मैं सही बोल रहा हूं, गलत नहीं जा सकता। तो मनी सबसे पहले बेसिक चीज से अगर मैं चालू करूं, डेफिनेशन बेसिक में बताऊं तो money is basically a medium of exchange. ये एक वो जरिया है जिससे तुम मार्केट में जाके कोई भी गुड्स खरीद सकते हो या कोई भी सर्विसेज ले सकते हो। नल ठीक करवाना है, जाले छुटवाने हैं, घर में पोंछा लगवाना है, आपके ऊपर पोंछा तो तुम खुद ही लगा दोगे, मतलब तुम सर्विसेज समझ जाओ। कोई अच्छा कुछ इलेक्ट्रॉनिक खराब हो गया तो उसके लिए बुला लिया वगैरह वगैरह। सो मनी एक्चुअल में है क्या? तो मैं सबसे सिंपल और बेसिक डेफिनेशन तुम्हें बताना चाहूंगा। मनी इज व्हाट, मतलब whatever law says is money. Money उसको बोला जाता है जो लॉ बोल दे कि भैया पैसा है।
अब अगर मनी ने बोला कि गोल्ड पैसा है तो गोल्ड पैसा है, मनी ने बोला, मनी बोला, लॉ ने बोला गोल्ड पैसा है तो गोल्ड पैसा है, लॉ ने बोला कि भैया ये नोट है, ये पेंसिल है, ये भी पैसा है, तो भैया ये भी पैसा है। जैसे अभी ये जो क्रिप्टो करेंसी वाला मार्केट चल रहा है तो वो लीगल टेंडर नहीं है। लीगल टेंडर का मतलब क्या हुआ, अभी तक आरबीआई ने नहीं बोला है कि you can use it as a money, as a tool of money, या मनी जैसे exchange medium, exchange medium of exchange goods and services के लिए यूज कर सकते हो। तो क्रिप्टो बैन नहीं है इंडिया में, crypto currencies, but they can not be used as a legal tender, जो कि हमारे यहाँ पे रुपया चलता है अभी, उसको लीगल टेंडर की तरह आप यूज नहीं कर सकते, बिकॉज बिटकॉइन या क्रिप्टो करेंसीज को law doesn't say it is a money. Money जो जो चीजें चेक हो गया, बैंक ड्राफ्ट हो गया, ये सब चीजें मनी के अंदर आएँगी, ठीक है। ऑनलाइन पेमेंट्स हो गए, भीम, यूपीआई, पेटीएम, मनी, ये इसके अंदर भी आ जाएगा। कैश जो तुम लेके चलते हो दैट इज आल्सो मनी। लेकिन हाँ, crypto is still not money. पता नहीं क्यों मेरा ऐसा मन हुआ कि तुम्हें ये बता दूँ, इसलिए मैंने सोचा <clears throat> आई नो ये तुम्हारा टॉपिक नहीं है, बट मैं एक बिल्कुल ब्रीफ समरी देना चाहूँगा सो दैट इससे रिलेटेड अगर कुछ भी आ जाए मनी से, बिकॉज मुझे कहीं कहीं पे कुछ रिलेशन एस्टेब्लिश होता हुआ दिखा, and no stone should be left unturned, वो वाली चीज करें। बार्टर सिस्टम कहता है कि exchange of goods for goods, यहाँ पे मैंने क्लियरली लिख रखा है, तुम्हारे पास ये पीडीएफ होनी चाहिए, अगर एक बार रीड थ्रू करना पड़े तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। बार्टर सिस्टम ये कहता है <laughs> तू मेरी साइकिल दे दे, पर तब तक के लिए तेरा फोन मेरा। मतलब सीधी बात ये है, यहाँ पे साइकिल गई और फोन उसके पास गया। ये बार्टर एक्सचेंज सिस्टम होता है जहाँ पे एक कमोडिटी के बदले दूसरी कमोडिटी को एक्सचेंज किया जाता है। और ये पता नहीं क्यों, बिकॉज मेरे को कहीं कहीं इन चीजों की हिंट मिली, तो मैंने इसके अंदर एक लिमिटेशन भी ली है बार्टर सिस्टम की, जो मुझे लगा पर्सनली कि मनी से रिलेटेड तुमसे mcqs में या स्पेसिफिकली बोलूं तो एजर्शन reasons में पूछी जा सकती है, that is double coincidence of wants. कई बार ऐसा होता है whenever we talk about money supply, तो जो सामने वाला चाहता है या दो, जो दूसरा ऑफर कर रहा है, दोनों में बहुत डिफरेंस होता है। जैसे इसको चाहिए बुक्स, तो यहां पे इस भाई साहब को चाहिए बनानास, और यहां पे mutual wants of buyers and sellers होना बहुत जरूरी है, वरना बार्टर सिस्टम वर्क नहीं करेगा। तो एक बार्टर सिस्टम होता क्या है, कमोडिटीज वर्सेस कमोडिटीज एक्सचेंज होता है। दूसरा डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट होना चाहिए, दोनों को जो चाहिए वो एक दूसरे के पास होना चाहिए, तभी वो एक्सचेंज मैकेनिज्म काम करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। ये छोटी सी हिंट बस याद रखना, क्योंकि मेरा ऐसा इंट्यूशन है कि कुछ इससे रिलेटेड पूछा जा सकता है। अच्छा, अगर कोई तुमसे पूछे भैया मनी सप्लाई बता दो, मैं बहुत जल्दी इस टॉपिक को खत्म करवाऊंगा बिकॉज इसके अंदर कुछ और नहीं पूछा जाएगा। ये लाइन लिखी देख रहे हो ग्रीन से, total stock of money with the public, यानी जितना पैसा पब्लिक के पास है एक्सक्लूड कर दो उसमें से गवर्नमेंट को, कमर्शियल बैंक को और सेंट्रल बैंक को। मतलब भारत सरकार हटा दो अपनी, अगर अपन भारत की बात कर रहे हैं तो कमर्शियल बैंक और सेंट्रल बैंक, इनको हटाने के बाद अगर आप सिर्फ उस पैसे की बात करो जो आम जनता के पास है, पब्लिक के पास है, उसे मनी सप्लाई का पार्ट माना जाता है। अच्छा, इसके बाद आता है मनी सप्लाई। चलो मैं फटाफट तुम्हें वो भी समझा देता हूं, ध्यान से देखो जो ग्रीन से लाइन लिखी हुई है, total stock of money with the public, यानी जो पब्लिक मनी होल्ड करके बैठी है मनी पब्लिक के पास जो है उसको मनी सप्लाई का पार्ट माना जाता है, सरकार और बैंकिंग सिस्टम को इसका पार्ट नहीं माना जाता। अच्छा, पब्लिक की डेफिनेशन क्या कहती है? पब्लिक सिंपली मींस जो इंडिविजुअल्स हैं, यानी हमारी आम जनता जो है, साथ-साथ में जो बिजनेस फर्म्स हैं उसको भी पब्लिक का पार्ट माना जाता है। बस ये चीज ध्यान रखना, इस मनी चैप्टर से यहीं पे गड़बड़ करोगे तुम। सो दो चीजें, पब्लिक का मतलब इंडिविजुअल्स एंड बिजनेस फर्म्स, किसको नहीं लिया जाता, मनी सप्लाई के अंदर काउंट नहीं किया जाता, भारत सरकार and banking system. Banking system में दो तरह के बैंक्स, ध्यान दो, आँखों में देखो मेरी, मेरे को सीरियसनेस चाहिए तुम्हारे अंदर। बैंकिंग सिस्टम में दो लोग आते हैं, पहला कमर्शियल बैंक और दूसरा सेंट्रल बैंक, जो कि मैंने यहां पे डिटेल में एक्सप्लेन किया है, तुम देख लेना आराम से। लेकिन ये मत सोचना कि banking system as a whole नहीं आता, पूरा बैंकिंग सिस्टम ही आता है। तभी मैंने कमर्शियल बैंक, सेंट्रल बैंक यानी आरबीआई दोनों लिख के रखा है यहां पे। तो money supply again I am emphasising because mcq है इससे और आने की संभावना भी है। It just refers to the money hold by the public, held by the public, जो भी तुम बोलना चाहो। पब्लिक के अंदर इंडिविजुअल्स एंड बिजनेस फर्म्स, कौन नहीं आएगा फिर से बोल देता हूं, गवर्नमेंट नहीं आएगी और बैंकिंग सिस्टम नहीं आएगा। बैंकिंग सिस्टम में कौन? बैंकिंग सिस्टम में दो लोग, central bank and commercial banks. अच्छा, मेजर्स ऑफ मनी सप्लाई के अंदर तुम्हारा सिर्फ M1 आ रहा है, तो उसको जल्दी से डिस्कस करते हैं। M1 के अंदर आता है currency and coins with public, demand deposits with commercial bank, मतलब जो तुम सेविंग करते हो ना as an individual commercial bank के पास। देखो यार, currency and coins with public, जो भी तुम्हारे पास रुपया, नोट वगैरह या कॉइन्स वगैरह रखे हुए हैं तुम्हारे पास एज एन इंडिविजुअल, पब्लिक तुम भी हो, बिजनेस फर्म भी है। मैं तुम्हें पब्लिक की डेफिनेशन दे चुका हूं, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। सो पब्लिक के पास जो करेंसी एंड कॉइन्स हैं, demand deposits with commercial bank M1 के अंदर वो भी आते हैं। डिमांड डिपॉजिट्स का मतलब क्या हो गया, whatever savings you are doing with the commercial bank, जो भी बैंक में पैसा जमा करके रखा है, and other deposits with RBI. अब आरबीआई के पास जो होता है वो सीआरआर मेंटेन होता है, तुम्हें पता होगा। तो जो कैश रिजर्व रेशियोज मेंटेन होते हैं आरबीआई के पास, अदर डिपॉजिट्स जितने भी हैं वो सारे के सारे इस M1 का पार्ट होते हैं। I know कि तुम्हें M2, M3, M4 नहीं आ रहा है, मैं भी बहुत क्लियरली उस चीज को जानता हूं, but again to be very honest मैंने कहीं पे हिंट्स देखी हैं, कहीं पे नहीं देखी हैं। मैं रिस्क नहीं लेना चाहता, ना तुम्हें रिस्क लेने देना चाहता हूं, बिकॉज मेरा टारगेट है you should at minimum score above 95% from this 20 days pledge. So coming to M2, uh, M2 और M3 में एक चीज कॉमन है और वो है M1। दोनों में M1 मिलेगा तुम्हें। अब M2 में क्या डिफरेंट है कि इसके अंदर पोस्ट ऑफिस सेविंग्स आती हैं। M3 में क्या डिफरेंट है, इसमें net time deposits with commercial banks आते हैं। बस दोनों में M1 है, बट दोनों में प्लस होने वाली चीजें डिफरेंट है। इसमें पोस्ट ऑफिस सेविंग्स है, इसमें नेट टाइम डिपॉजिट्स है विद कमर्शियल बैंक्स। अब अगर मैं तुम्हें M4 लॉजिकली समझाना चालू करूं तो M4 के अंदर सब आ गया, M1 भी आ गया, M2 भी आ गया, M3 भी आ गया। लेकिन चलो सिंपलर फॉर्म में समझते हैं। M4 के अंदर एक तो M3 आता है ना, वो जो M3 आ रहा है उसमें प्लस कर देते हो तुम पोस्ट ऑफिस की सेविंग्स को, बस, और कोई डिफरेंस नहीं है और कोई चेंज नहीं है। M4 क्या होगा, M3 plus post office savings. अब M3 के अंदर क्या था, M1 ऑलरेडी इंक्लूडेड था।
ठीक है, net time deposits already included थे, तो सिर्फ एक ही चीज बच रही थी जो कि थी पोस्ट ऑफिस सेविंग्स। तो M4 ने वो भी कमी पूरी कर दी, M1 भी ले लिया, M2 की पोस्ट ऑफिस सेविंग्स भी ले ली और M3 की टाइम डिपॉजिट्स भी ले ली एक तरह से। चलो फिर भी समराइज कर देता हूं, M4 equals to M3 ले लो, पूरा उठा लो और उसके साथ साथ पोस्ट ऑफिस सेविंग्स को ऐड कर दो, M4 हो गया। Now coming to our second last topic, components of money supply की बात कर लेता हूं मेरे भाइयों। देखो यार, करेंसी विद द पब्लिक क्या होता है? करेंसी पब्लिक के पास जो है वो वो है जो पेपर नोट्स है। It consist of paper notes and coins held with the public. जो भी पेपर नोट्स और कॉइन्स पब्लिक होल्ड करके रखती है, हेल्ड करके रखती है, उसको हम बोलते हैं, अ, करेंसी विद पब्लिक। पब्लिक का मतलब मैं तुम्हें बता चुका हूं, it includes both individuals as well as firms, business, जो भी बिजनेस फर्म्स होती हैं उनको भी इंक्लूड करते हैं। दो चीज, दो लोग होते हैं मिलके पब्लिक, तो ठीक है। इसी को हम फिएट मनी भी बोलते हैं। अगर कोई तुमसे फिएट मनी की डेफिनेशन पूछ ले या मीनिंग पूछ ले, वैसे पूछेगा नहीं बट पता होना चाहिए, ये वो मनी है which is under order from government to act as money. Government के ऑर्डर के अंडर है कि भैया तुम्हें मनी जैसे एक्ट करना है, मतलब ये एक लीगल टेंडर मनी है। This is a legal tender money जिसको लीगली मनी का रिकॉग्निशन मिला हुआ है। तभी मैं बोलता हूं कि crypto currency is not a fiat money because उसको अभी तक लीगल टेंडर नहीं मिला, फिएट मनी का रिकॉग्निशन नहीं मिला है, गवर्नमेंट ने नहीं बोला कि ये मनी होता है, तो you can not call it as a money, मतलब मीडियम ऑफ एक्सचेंज जैसे you can not use crypto currency. अगर इन केस क्वेश्चन आ जाए, बहुत ही हॉट टॉपिक चल रहा है, आ, जो बोलते हैं ना कि करंट अफेयर्स का टॉपिक चल रहा है, तो तुम्हें पता होना चाहिए ये चीज। So crypto is not a fiat money, it's not a legal tender money because it is not being recognized under the order from the government to act as money. Crypto को वो चीज नहीं मिली है, तो एटलीस्ट तुम्हें पता होगा it consist of notes and coins held with the public, जिसको फिएट मनी भारत सरकार मानता है, लीगल टेंडर मनी मानता है। और हमारा last topic, demand deposits with bank. So, uh, deposits which can be encashed by cheque, आप चेक के थ्रू इनकैश कर सकते हैं। Only net demand deposits are included, inter bank deposits are excluded. ठीक है, तो इसके अंदर सिर्फ नेट डिमांड डिपॉजिट्स को इंक्लूड किया जाता है, इंटर बैंक डिपॉजिट्स को एक्सक्लूड कर दिया जाता है। एक बैंक से दूसरे बैंक में डिपॉजिट जो हो रहा है उसको एक्सक्लूड किया जाता है। नेट डिमांड डिपॉजिट्स को कंसिडर किया जाता है कि एक कमर्शियल बैंक में एक टाइम पे कितना डिमांड डिपॉजिट आया है। टर्म डिपॉजिट जो होते हैं, अब वो टर्म बेसिस पे होते हैं कि इतने टर्म के लिए डिपॉजिट कर दिया गया है, उनको भी इसके अंदर काउंट नहीं किया जाता है। ये कुछ ऐसे की पॉइंट्स हैं जो तुमसे इसमें पूछे जा सकते हैं, एटलीस्ट इनको याद रखना। अच्छा, जाते जाते मैं तुम्हें टर्म डिपॉजिट का मीनिंग भी बताते चले जाऊं, वरना तुम कंफ्यूज होते रहोगे कि टर्म डिपॉजिट्स बाबा जी बता के नहीं गए। देखो एक बार let me explain once again the entire topic, फिर मैं टर्म डिपॉजिट भी बताते बताते जाऊंगा। Deposits which can be encashed by cheque, यानी वो ये रेगुलर पैसा है, कॉल मनी, मतलब अब वो मैं उतने डिटेल में नहीं जा रहा, बट ये मान के चलो ये वो पैसा है जो तुम कभी भी डिपॉजिट करके कभी भी निकाल सकते हो। Only net demand deposits are included, net demand deposits को इंक्लूड किया जाता है। हाँ, ये सेविंग में पैसा पड़ा रहता है, मैं बिल्कुल सही कह रहा हूं इस चीज में, लेकिन इसको you can encash any time you want, चाहे डेबिट कार्ड से, चाहे चेक से, चाहे तुम्हारा भीम यूपीआई वगैरह से, किसी से भी you can encash any time. Inter bank deposits exclude होते हैं, एक बैंक से दूसरे बैंक में तुमने अगर अपना पैसा डिपॉजिट किया है उसको एक्सक्लूड किया जाएगा। टाइम जो नेट डिपॉजिट है, माफी चाहूंगा, जो नेट डिपॉजिट है उसको लिया जाता है, इंटर बैंक से उसका कोई लेना देना नहीं कि यहां से उठा के वहां डाल दिया, आपका नेट डिपॉजिट जो है वही काउंट होगा डिमांड डिपॉजिट के अंदर। लाइक ओवरऑल आपका फिफ्टी थाउजेंड है, अब इसमें से आपने दस हजार उठा के कहीं और डाल दिया, वो ट्रांजैक्शन जो हो रहा है उसको काउंट नहीं किया जाएगा। फिफ्टी थाउजेंड टोटलिटी में जो आपकी सेविंग्स है उसको काउंट किया जाएगा। Term deposits are not included का मतलब यह है कि अब मान लो आपने सात साल की मैच्योरिटी पीरियड के साथ डिपॉजिट करके रखा है, बारह साल की मैच्योरिटी पीरियड, पंद्रह साल की मैच्योरिटी पीरियड के साथ डिपॉजिट करके रखा है, उसको आप इंक्लूड नहीं करोगे डिमांड डिपॉजिट्स के अंदर, ये चीज बोली गई है। पीडीएफ तुम्हें इसका मिल ही जाएगा डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में, तो परेशान मत होना। इस चैप्टर से इतना ही पूछा जाने वाला है, ऑल्दो कम ही पूछा जाएगा, मैं थोड़ा सा ज्यादा करवाते चल रहा हूं सो दैट अगर इन केस कोई घुमा के क्वेश्चन भी आता है तो यार मेरे यार से बनना चाहिए। ठीक है मेरे भाई, कुछ भी लगे तो मैं प्लीज कमेंट बॉक्स में बताना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, इस वीडियो को लाइक करना, बस यही तुम्हारी मेरे लिए गुरु दक्षिणा है, उससे ज्यादा मैं और कुछ नहीं चाहता। तो तब तक के लिए मेरे भाई बहुत सारा प्यार और धन्यवाद।